आज की क्लास में हम क्याल्क के आगे के फंक्शन्स के बारे में पढ़ेंगे क्याल्क में अब हमें जो नेक्स फंक्शन मिलता है वो है प्रॉपर्स फंक्शन्स चुल्ट इडंस टू कन्वर्ट दफ इच वर्ड इन दर टेक्स स्ट्रिंग तू अपरकेस जसलाइक टाहिटल केस अंड रिमेइनिग लेटर तू लोवरकेस प्रॉपर फंक्शन का यूज ह हम तब करते हैं, जब हमें अपने text के first letter को capital करना होता है, जैसे कि हमारा title case वर करता है, और बाकी जो letters होते हैं, वो lower case में होते हैं, जैसे मान दीजे, यहाँ पर आपका एक example में ऐसे लिखा है, insert shape, अब insert shape में हम I को और S को, यानि first letter को capital करना जाते हैं, तो हमने output पे एक blank cell पे करसा रखा, insert में आएंगे, function पे, यहाँ पे हमने दिया proper, search करके next करेंगे, next करने के बाद text में आके इसका selection देंगे, okay करेंगे, तो हमें देखे जो result मिला वो कैसा मिला, insert shape का I, यानि first letter capital, और shape का S letter capital हो गया, next हमारे पर function है, repeat, function is used to repeat the given text to a specified number of times, यानि repeat के function का use हम तब करते हैं, जब हमें अपने किसी text को, या किसी number को उतनी बार repeat कराना होता है, जिसे मान दीजिए, आप इस text को repeat कराना चाहते हैं, insert में आएंगे, function पे, यहां पे हमने लिखा repeat, select करेंगे, next करेंगे, text में आके, just text को repeat कराना है, और numbers में जितने times repeat कराना है, हमने या पे 3 डाला, okay करेंगे, तो text हमारा उतनी बार repeat होकर आजाएगा, अब ही देखिए, हमारे text के बीच space नहीं आ रहा है, तो space हम कैसे लेंगे, जब हम यहां पे text type करेंगे, और उसके बाद हम space लेंगे, अब अगर आप यहां पे function यूज़ करते, insert function, repeat, next, इस function को कितने times, 3 times, तो यह उतनी बार repeat होकर आजाएगा, इसे तरीके से अगर आप इस number को repeat कराना चाहते हैं, तो insert function, repeat, next, selection लेंगे नमबर का, कितने times, 5 times, यह repeat होकर आजाएगा, इस तरीके से, next हमारे पस function है lower, function is used to convert all uppercase in the text strings to lowercase, यानि lower क्या करता है, हमारे uppercase के text को lowercase में convert कर देगा, यानि capital से small में, insert function में आएँगे, यहाँ पे हमने लिया lower, select करेंगे function, next, किस text को lowercase में convert करना है, तो हमने एक text select किया, stability, okay, तो हमारे जो text था, वो small letters में हो साएगा, next, upper function is used to convert all lowercase case letter in text string to uppercase, यानि यह हमारे जितनी भी letters होते हैं, lowercase में, उनको uppercase में convert करेंगा, करसा रखा, insert, function, यहाँ पे हमने लिया upper, select करेंगे, next, text में आके reference text को और okay करेंगे, तो हमारा जो text है, वो capital letters में आएगा, next है, sum, it is used to add the cell value or range of a cell, यानि यह हमारे cell को total करने के लिए यूज किया जाता है, values का total करने के लिए यूज किया जाता है, मान लीजे, आप अपने इस quantity को total करना जाते हैं, तो view में आए, insert में आए, function पे, यहाँ पे लीजे, sum का function, next, number में आके reference देंगे, जिन cells के number को total करने, okay करेंगे, यहाँ पे देखे, total आजाएगा, next function है, हमारे round, it is used to round the number to a specified number of digits, यानि यह हमारे numbers को round करने के लिए यूज किया जाता है, आप जितनी digits तक इसको round करने के लिए देंगे, यहाँ पे राएंगे, cell पे करसा रखेंगे, insert में आएंगे, function में, यहाँ पे हमने लिया round, select करेंगे, next करेंगे, number का selection लेंगे, और इसको कितनी digits तक round कराना है, यहाँ पे हमने ऐसे ले लिया, minus 2, okay करेंगे, तो देखिए, यह round होके कितना आ गया, 600 तक आ गया, यह इस तरीके से आप किसी भी value का rounding method ले सकते हैं, numbers को round करा सकते हैं, next यह हमारे परस round up, it rounds a number up away from zero, यानि यह हमारे numbers को upward form में round करता है, जैसे यहाँ पे देखिए, लिखा था 2345.5678, तो जिब हमने यहाँ पे round का function लगाया, यहाँ पे हमने लिखा, two digits तक round करें, तो इसने 7,8 को हटा दिया, और 5,6 को ले लिया, ऐसी हम यहाँ पे use करते हैं functions को, insert function, यहाँ पे लेंगे round up, next, next करने के बाद number में आके इसका reference, कितनी digits तक करना है, हमने यहाँ पे लिया 3, ओके, तो देखिए, इसने 3 digits तक round कर दिया, यानि 7,8,5, अब क्योंकि 6 जो था, वो 5 से बढ़ा है, तो आगे वाले number के एक value बढ़ा दी, यानि यहाँ पे हो गया, 6, 6, ऐसी, अगर हम यहाँ पे 2 कर दे, 2 digits तक round करे, तो यहाँ पे देखिए, 2346.79 हो गया, यानि 2 digits तक round कर रहा है, 8 के बाद 5 था, और 5 से अगर वाल्यू बढ़ी होती है, याब 5 होता है, तो आगे वाले number के value बढ़ जाती है, यानि यह 9 हो गया, तो इस तरीके से हम rounding कर सकते हैं, इसी तरीके से downward rounding क्या करेगा, it rounds a number down, towards 0, यानि यह number को downward form में round करता है, जैसे यह 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 था, तो यहाँ पे हमने जब function लगा रहा है, यहाँ पे 2 digits तक round करे तो इसने 5, 6 तक कर दिया, ऐसी हम यहाँ पे function लगाएंगे, insert, function, यहाँ पे लिए round downward, next, number में आखे इस का reference, कितनी ज़िट्स तक करना है, 3, ओके, या 2 digits, ऐसे डालेंगे, या 4 digits, तो हम यहाँ पे numbers को round करा सकते हैं, ओके, इस तरीके से, cell का reference लेंगे, enter, यहाँ पे देखे, 3 digits तक round हो गया, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 5, अगर हम यहाँ पे 2 ले लेंगे, तो यह 2 ले लेंगे, यहाँ पे set करें 2, देखे, 2 digits तक round होकर आ रहा है, यानि 7, 8 तक, तो इस तरीके से, हम round करा सकते हैं, अपने number को, next है हमारे पास, sum if का formula, sum if is used, to sum the value of, according to the condition, यानि sum if का use, हम तब करते हैं, जिब हमें, अपने condition के according, किसी numbers, किसी का भी sum करना होता है, तो यहाँ पर आएंगे, सबसे पहले हम लो, जैसे मान लीजिए, हमने यहाँ पर कुछ items लिखे, उसका price लिखा, हमने यहाँ पर लिखा, tea, और coffee, यानि हमें केवल, soap के price का sum करना है, तो हमने यहाँ पर formula लगा लिया, sum if, यहाँ पर हमने पहले reference लिया, soap का, soap के sell का, next हमें जिस item के लिए निकालना था उसका reference, और उसके बाद जो निकालना था उसका reference, हमारा formula आजाएगा, यही formula हम यहाँ पर set करके देखते हैं, मान दी जब आपको coffee के price का total करना है, तो equal to sum if bracket, हम function का भी use कर सकते हैं यहाँ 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 टाइप भी कर सकते हैं, bracket लगाएंगे, range में आके item का reference, bracket, इसके बाद आपको जिसके लिए निकालना है, जस item के लिए उसका reference, और price का reference, bracket close करेंगे, enter कर देंगे, यहाँ पर दीखे, coffee का आगया, price का total, यहाँ पर price है, तो इस तरीके से आप अपनी किसी भी criteria के according numbers का sum कर सकते हैं, next है product, it multiplies the given number, यानि यह हमारे number के multiplication के लिए use होते हैं, जिसे मान लीज़े आपने कुछ items लिखे, आपको उनकी quantity और price का multiplication करना है, तो यहाँ पर आके insert में आएंगे function पर, यहाँ पर हमने लिया product, next, next करने के बाद, जिन numbers का product करना है, उस cell में reference लेंगे, जिसे number one में इसकी quantity, और number two में इसके price का, okay करेंगे तो यहाँ पर multiplication आजाएगा, हम चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, equal to, product लिखे, bracket close, और reference दे दे, comma, second का, bracket close, enter, हमारे पास total आजाएगा, product आजाएगा, next है power, it returns the result of a number raised to a given power, यानि यह हमारे, जितने भी जो number की वावर्स होती है, उनको, calculate करके, result शो कराता है, जैसे यहाँ लिखा था, eight की power two, यानि eight को जब दो बर multiply किया जाएगा, तो 64 आएगा, ऐसी आपको देखना है, कि अगर 15 की power two होती है, तो result क्या आएगा, function में आएगे, यहाँ पे लिया power, next करेंगे, base का reference लेंगे, और exponent, तो क्या दिखा रहे है, 15 की power अगर two होगी, तो 225 आएगा, अगर 10 की power 3 होती है, तो 1000 आएगा, next है mode, this function return a remainder of a division, mode का function क्या करता है, कि हमारे अगर, हम कोई number divide करते हैं, और उसका जो भी division बचता है, वो दिखाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास number है, diviser है, उसका जब हमने function लगा है, तो result में इसका remainder 4 बच रहा था, ऐसी इसका में पता करने, insert function, यहाँ पे हमने लिया, next, dividend में इसका reference, और diviser में इसका reference, okay, तो क्या दिखा रहा है, हमारे पास जो output बचता, वो 1 बचता, next है tron, it tronicates a number, to an integer, by removing decimal और fraction, a part of number, यानि यह क्या करता है, कि हमारे, tronicate क्या करता है, number का integer, decimal और fraction फर्म होता है, उसका दिखाता है, जैसे कि, यहाँ पे हमने लिया, part of number, tron का function लगाया, 5, 6, 2, 3, 5, 6, 5, 7, और इसको कितने डिजिट तक tron करना है, 2, तो यहाँ पे देखे, result आपको इस तरीके से मिल गया, हम यहाँ पे function लगा लेते है, एक्वल टू, trunc, ब्राकेट, रेफरेंस लेंगे नंबर का, कॉमा कितनी डिजिट तक करना है, 2 डिजिट तक हमें decimal places चाहिए, ब्राकेट लोज, एंटर, देखे के फिर 2 डिजिट तक आएगा, अगर हम यहाँ पे 3 कर दे, तो 3 डिजिट तक decimal places शो करेंगे, नेक्स्ट यह रोमन, दा लिब्रे ओफिस क्याल्क, रोमन फंक्शन कंवर्टर नंबर टूर रोमन यमिरल, यानि रोमन क्या करता है, कि हम आरे नंबर को रोमन फॉर्माट में शो कराएगा, जैसे हमने जब रोमन का फंक्शन यहाँ पे लगा, कि 15 को रोमन नंबर में कैसे लिख सकते हैं, तो इस तरीके से शो हो रहा है, ऐसी अगर हम 20 को देखना चाहते है, रोमन नंबर में कैसे लिखेंगे, इंसर्ट में आएंगे फंक्शन पे, यहाँ पे आके हमने रोमन का फंक्शन सर्च किया, फंक्शन को सेलेक करके next करेंगे, नंबर में आके reference और ok करेंगे, तो यहाँ पे show हो रहा है, कि 20 को रोमन नंबर में x लिखते हैं, अगर हम चाहिए 10 का देखना चाहते हैं, तो हम इस तरीके से भी लिख सकते है equal to roman bracket reference ले लेंगे number का bracket close करेंगे enter करेंगे तो यहाँ पर 10 का भी roman number show हो जाएगा next हमारे पास जो function है वो है squared the can't squared function return the square root of a positive number squared return an error if number is negative squared का काम क्या होता है के squared हमारे number का square root बताने का काम करता है और जो हमारे squared का function है वो cable positive number का ही square root बताता है अगर हमारा number negative है और हम उस पे squared का function यूज़ करेंगे तो वो error show करेगा जैसे हमने जब यहाँ पर 25 का square root निकाला तो यहाँ पर दिखा रहा था 5 यानि 5 को जब हम दो बार multiply करते है तो हमारा 25 आता है ऐसी हम 144 का square root देखना चाहते है insert में आएंगे function पे यहाँ पे हमने लिया squared select करेंगे next करेंगे number में आके reference लेंगे और ok करेंगे तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है 12 यानि 12 को दो बार multiply करते है तो हमारा 144 आता है यहाँ पे देखिए जब हमने squared का function लगाया 64 पे तो यह हमें error दिखा रहा है क्यों? क्योंकि squared का function होता है यह हमारा से positive numbers पे चलता है next है trim the trim function remove all spaces from the text except for single spaces between words यानि trim क्या करते है हमारे text के बीच अगर जादा spacing होती है तो वो उसको remove करता है लेकिन अगर single की spacing है तो वो उसको छोड़ देगा multiple spacing अगर होती है तो वो उसको कम कर देता है insert में आएंगे function यहाँ पे हमने लिया trim choose करके next करेंगे text में आपे text का reference लेंगे और okay करेंगे तो यहाँ पे देखिए इसने इसके table organized vertically यानि we look up function का use हम तब करते है जब हमें अपने data को search करना होता है यानि अपने data को search करना होता है और जब हमारा data vertically organized हो जैसे माल लेजे हमने यहाँ पे id लिया और id थी 210 हम यह देखना चाहते है कि जिनकी id 210 है उनका last name क्या होगा ऐसे ही यहाँ पे हम क्या देखना चाहते है यहाँ पे जब हमने function लगाया था तो यहाँ पे दिखा रहा था कि जिनका भी आप जिनकी id 210 थी उनका जो last name था वो श्रिवास्तव था तो हमने यहाँ पे reference कैसे लिया पहले we look up में जो data को search करना था उसका reference लिया next हमने अपनी पूरी sheet का reference लिया next अब आप जब search कर रहे हैं last name तो last name का column क्या है हमने reference लिया first, second, third और उसके बाद answer हमें कैसे चाहिए तो answer के लिए आपने zero दे दिया यानि true answer है हमारा अब वही चीज़ हम यहाँ function लगाते है हम क्या चाहते हैं कि अब हमें जिनके भी id 331 है वो किस department के है हमें यह यहाँ पे चाहिए search करना है तो equal to vlookup bracket यहाँ पे देखे आपके से क्या पूछ रहे है search criteria क्या criteria है आपका तो id का reference, comma अब हम से कह रहा है error यहाँ पे आके reference लेंगे पूरी sheet का comma next हमें किस column का पता करना है यानि जो department है यह किस column में first, second, third, fourth comma अब यहाँ पे answer के लिए हम zero देंगे bracket close करके enter तो क्या दिखा रहा है कि जिनकी भी id 331 है इनका जो department है वो क्या है sales का है तो इस तरीके से आप किसी भी vertically organized data से अपने percent की detail को search कर सकते है next हमारे पास है hlookup hlookup का use हम तब करते है जब हमें horizontally अपने data को search करना होता है देखे लिखा है तो excel यहाँ पे the calc hlookup function finds the and retrieve a value from a data in a horizontal table the h in hlookup stands for horizontal and lookup value the first must appear in the first row of a table moving horizontally to the right अब मानीच हमने यहाँ पर employee ID डाली कि जिनकी employee ID 610 है हमें उनका नाम पता करना है तो हम function लगाएंगे equal to h lookup bracket search criteria में reference लेंगे जिसकी ID के तरह हम देखना चाहते हैं कॉमा अब हम यहाँ पर era में आके अपने पूरे sheet का reference कॉमा अब आप क्या देखना चाहते हैं employee का name तो employee का name है उसकी row कॉनसी है तो first ID की है और second है हमारे name की तो हमने आप लिए second कॉमा answer के लिए यहाँ zero bracket close enter तो दिखे क्या दिखा रहा है कि जिनकी ID 610 है उनका नाम क्या है राशी गुपता अगर यहाँ 798 डालेंगे तो देखें यहाँ पर change हो गया क्या दिखा रहा है कि जिनकी ID 798 है उनका नाम राजेंद शर्मा है इसे तरीके से आप contact number सर्च कर सकते हैं equal to h look up bracket id का reference comma sheet का reference bracket close यहाँ पर हमने contact number की रो डाली first second third comma और zero bracket close enter देखें यहाँ पर उनका contact number आचाएगा next हमारे पास function is sumifs sumifs का काम क्या होता है the sumif functions add all the numbers in a range of cell based on a single or multiple criteria या यानि sumif function क्या करता है हमारे cells की range में numbers को add कर आता है लेकिने single या multiple criteria के basis पे सबसे पहले मान लीजे हम sum करना चाहते हैं bread के product को जो सिफ राजेंद्र नगर में ही sale हुए हैं तो हम यहाँ पे sumifs का function चूस करेंगे equal to यहाँ पे हम लिखेंगे sum ifs bracket sum range में हम reference लेंगे हमें sum किसका करना है इन numbers का तो इसका reference, criteria one यानि हमारा criteria क्या है, criteria है हमारे product का, comma, inverted comma हमने यहाँ पे लिखा bread inverted comma close, comma, फिर से range का reference, region, comma, inverted comma में राजेंद्र नगर, bracket close करके enter करेंगे तो यहाँ पे देखिए आ जाएगा, कि जो bread है वो राजेंद्र नगर में, जिन जिन जो जो bread राजेंद्र नगर में sale हुई है उनका यहाँ पे sum show करेगा, next is sum product, यानि हमें क्या करना है, अब product करना है, यानि अपने numbers का sum करके उनका product, यानि price का total और quantity का total करके उन दोनों को multiply करना है, ऐसे तो हमें अलग-अलग करना पड़ेगा, पहले हम इसका sum करें, इन दोनों का उसके बाद हम product का function लगा है, देकिन अगर हम directly करना चाहें, तो भी कर सकते हैं, यहाँ पे दिया है the sum product function multiply range और error together and return the sum of product, function लगाएंगे equal to sum product bracket, reference लेंगे हम लोग price का, comma quantity का, यानि जिनका भी sum करके product करना है, bracket close करके enter करेंगे, यहाँ पे देखें, आपकी price और quantity का sum होके उनका product शो हो जाएगा, तो यह हमारे calc के कुछ functions थे, जिनका use करके हम work कर सकते हैं, इंसर्ट में हमें जो next option मिलता है वो है name range और expression, तो यह option हम आगे से पढ़ेंगे, अभी हमारे इसका use नहीं है, next is text box, अगर आपको text box बना के कुछ काम करना है, आप insert में text box पर आईए, mouse को hold करके drag कर आईए, आपके पास यह box बन कर आएगा, आप यहाँ पर जो भी लिखना चाहते हैं इस box में लिख सकते हैं, इस तरीके से लिखे, अगर आपको अपने text box की setting करनी है, तो select कीज़ें, यहाँ पर दीखे, आपको इसकी setting के लिए options मिल रहे हैं, विड बढ़ा सकते हैं, line style कैसी लेनी है, वो ले सकते हैं, color कैसा लेनी है, ले सकते हैं, इसके अंदर अगर आपको color फिल कराना है, आप color आट करा सकते हैं, अगर आपको gradient फिल कराना है, आप यहाँ से gradient आट करा सकते हैं, bitmap effect लगाना है, यानि picture effect वो set कर सकते हैं, हटाने, select करके डिलीट करेंगे हच जाएंगा। नेक्स õ ीन कमें इसका य्जम तब करते हैं जब हुप हुप कुई कमेंन कानट करा ना होते हैं जैसे मैं लीजए आप अपने के बारे में कोई कमेंट देना चाहते हैं और कर्शा रखेएंगे यहां पर करें लिए अग्रज करां के इंसर्ट कम्नब्र करके कमेंट करा सकते हैं जो भी आपको कमेंट दे रिखनके से इस तंत तरह के हटाना होगा तो मौश के राइट करके डिलीट कमेंट करेंगे रिखन, डिलीट पर आएंगे डिलीट कमेंट्स नेक्स्ट ऑप्शन है फ्लोटिंग फ्रेम इसका यूज हम तब करते हैं जब हमें किसी फ्रेम के अंदर कोई कंटेंट एड़ कराना होता है सबसे पहले इंसर्ट में आएंगे फ्लोटिंग फ्रेम पर क्लिक करेंगे यहाँ पर नाम देंगे फ्रेम का कंटेंट में आके जो कंटेंट आपको इस फ्रेम में आड़ कराना है उसका रेफरेंस लेंगे ब्राउस पर आएंगे यहाँ पर हम कोई फाइल चूज कर लेते हैं जैसे मालीजे यह जो फाइल है, इसका कंटेंट आपको फ्रेम में आड कराना है, अगर आपको फ्रेम में स्क्रॉल बार चाहिए, बॉर्डर चाहिए तो उन करेंगे, पैदिंग यानि स्पेस अगरा सेट कर सकते हैं, ओके, यहां पर देखिए आपके पास यह फ्रेम बन कर आजाएगा, इस तरहीके से यह फ्रेम आएगा, आपके पास बन के, हटाने हम इसी फ्रेम को डिलीट करेंगे, तो फ्रेम हमारा हट जाएगा, नेक्स्ट है हमारे पास फॉंट वर्क या पहले भी पढ़ चुके हैं, आपको डिफर्ण डिफर्ण टाइप के टेक्स्टाइल्स मिल रही हैं, तो आप इन टेक्स्टाइल को यूज़ करके कोई भी कंटेंट लिख सकते हैं, हाइपर लिंक ओप्शन भी आपको पहले पढ़ाया जा चुका है, कि अगर आप हाइपर लिंक एड़ कराके, किसी भी फाइल पर लिंक लगाके, कुछ वर्क करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, कि श्ब्सक्राइब करेंगे, तो यहां पे कुछ फैले से बने बने कारेक्टर मुलते हैं, ऐंसर्ट करा के अगर चाहा है कर सकते हैं, ऐंसर्ट, इस पशाल करेंगे, ऐंसर्ट, अडेट बाप करा कर्या है, और अपको टाइम शेट करेंगे, नेक्स्ट यह वाले जो जू आप header footer चलाया था हमने तब वहां पे हमने date और time सीखा था वही option से आप चाहे तो यहां से भी use कर सकते हैं form control हमें use नहीं करना है form control जैसे आपने राइटर में पढ़ा था वैसी ही चलता है email id वेगरा डालने तो डाल सकते हैं ok करेंगे मारे पास यह signature आड़ो कर आजाएगा हटाना चाहते हैं तो यहां से delete करेंगे delete हो जाएगा तो यह हमारा insert menu था complete हो चुका है इसके आगे का menu हम next class में पढ़ेंगे आवेर संदाओर में राट अरो कर दो कर का हो आपेरे लिए डाल